नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो Agenda 21 को लेकर के है। इन्वायरमेंट की जो बच्चों श्रृंखला चल रही है उसी में हम बहुत आग, आगे जो है तेज़ी से बढ़ रहे हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग को अच्छे से वीडियो समझ में भी आ रही होगी। तो कोई भी डाउट, अगर किसी तरह का अगर डाउट होगा क्वेश्चंस में, किसी भी तरह का आपको लगता है कि हाँ मुझे ये चीज़ें पूछनी चाहिए, तो प्लीज़ कमेंट किया कीजिए और फिर उस पर जो है मैं उस, उसका जो डाउट है फिर मैं जो है आपको क्लियर कर दिया करूँगा। तो Agenda 21 से क्वेश्चंस जो है आपकी परीक्षाओं में ऐसा नहीं है कि बनेंगे, बल्कि बहुत पहले जो है बन चुके हैं क्वेश्चंस जो है इससे पहले भी बने हुए हैं। ऐसा नहीं है कि आज मैं कोई नया टॉपिक आपके सामने ले आया हूँ, बट आज मैं आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट इसका क्लियर करूँगा, साथ ही साथ जो परीक्षा के प्रश्न हैं वो भी मैं बताऊँगा और जो आगे बन सकते हैं उनके बारे में भी यहाँ पे आज चर्चा होगी। तो शुरू करते हैं ये वीडियो Agenda 21। तो मैं बताऊंगा इस वीडियो को कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें करनी है। पहले हम लोग देख लें कि क्या हमें पढ़ना है। तो हमें सबसे पहले जानना है कि अर्थ समिट आखिर है क्या, इसके बाद Agenda 21 क्या है <coughs> और उसके बाद हमें जानना है Agenda 21 के पार्ट क्या क्या हैं, क्या क्या भाग हैं। तो इन सभी चीज़ों को आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो अर्थ समिट क्या है, मतलब कि अगर हम आपसे कहें कि पृथ्वी समिट यानी अर्थ, अरे ऐसे तो आप लोग जान ही रहे हैं कि भाई हमारा पृथ्वी है, है ना, वो गोल नहीं है, ध्रुवों पे चिपटी है, ये सब चीज़ें यहाँ नहीं जानना है। अर्थ समिट मतलब कि समिट कब होती है, पर एक प्रश्न तो यही है कि समिट कब होती है। समिट किसी भी चीज़ की कब होती है, जब किसी एक विषय के बारे में कुछ एक नए फैसले लेने हो या फिर कोई गंभीर समस्या आ गई हो, तब समिट जो है ली जाती है, या फिर कोई आप कह सकते हैं कोई उपादान करना हो तब जो है समिट जो है लॉन्च की जाती है। कोई भी समिट तभी की जाती है। तो अर्थ समिट से जैसा अगर ये वर्ड आपके सामने जब आएगा तो आपके दिमाग में एक चीज़ तुरंत आनी चाहिए कि अगर अर्थ समिट है इसका मतलब ये है कि कुछ पर्यावरण या उसकी सुरक्षा से रिलेटेड, कुछ प्राकृतिक संसाधनों से रिलेटेड ही होगा, क्योंकि पृथ्वी है तो पृथ्वी क्या है भाई, हमारी माता है, और वहाँ पे क्या है, वन है, जीव हैं, तमाम चीज़ें, बायोडाइवर्सिटी भी आपके दिमाग में घूमने लगेगी। तो एक सर्टेन आइडिया आपके दिमाग में आएगा कि ये ज़रूर जो है पर्यावरण संरक्षण को लेकर को हो गया, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण को लेकर के होगा, ये ज़रूर दिमाग में आपके आ जाएगा। तो हमको यही यहाँ पे यही चीज़ें जाननी है। तो आइए देख लेते हैं। रियो डी जेनेरियो, ध्यान दीजिएगा, रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राज़ील में है, कहाँ पे है ये तो याद रखना है। रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में 1992 में, 1992 में पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसे अर्थ समिट कहा गया। तो देखिए अर्थ समिट कहा गया, बच्चों बहुत ध्यान दीजिएगा, अर्थ समिट कहा गया। जो पृथ्वी शिखर सम्मेलन है, यहाँ मैं बता दूं, यहाँ डेट नहीं लिखी है, 1992 है ये, ठीक है। तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन सबसे पहले आपको जानना है कि एक 1992 में हुआ था, 1992 में, फिर 2002 में होता है, फिर 2002 में होता है, फिर 2012 में होता है। तीन अर्थ समिट होते हैं।
ठीक है, उससे पहले उन्नीस सौ बानवे के बाद एक और भी होता है नाइनटीन नाइन्टी से, ये भी होता है, ये भी आपको जाना। पर ये तीन मैं क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे के रीज़न है, मैंने इसको क्यों नहीं चर्चा किया ये भी बताऊंगा अभी आपको। तो जरा ध्यान दीजिएगा, मुझे आपको यहाँ पे एक चीज़ ये याद कराना है कि जो तीन अर्थ समिट हुई है ये, इसमें आपको कुछ ट्रिक के साथ एक चीज़ मैं याद कराना चाह रहा हूँ कि ये जो, अ, nineteen ninety two, nineteen ninety two और 2012 वाला है, यानी कि पहला और तीसरा, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये तीसरा है। तो इसमें जो पहला और तीसरा है, पहला और तीसरा ये कहाँ हुए थे? Rio de Janeiro, Rio de Janeiro Brazil में ये भी हुआ था, और रियो डी जेनेरियो ब्राजील में ये भी हुआ था। तो यही मुझे आपको याद कराना था, तभी मैंने यहाँ इसको लिखा, इसको नहीं डिस्कस किया है ना। Rio de Janeiro Brazil, Rio de Janeiro, क्योंकि अब क्वेश्चन आता है ये, इसीलिए मैंने यहाँ इसको लिखा। और ये वाला जो हुआ था ये साउथ अफ्रीका में हुआ था, बीच वाला जो है साउथ अफ्रीका 2002 में जो हुआ था साउथ अफ्रीका में हुआ था। तीनों डेट से प्रश्न आया है, इसीलिए मैंने यहाँ पे अलग से लिखकर बता दिया है। तो ये याद हो जाना चाहिए आपको, इसमें एक चीज़ आपको याद हो जानी चाहिए कि 1992 10 ऐड करेंगे 2012, 2002 सॉरी, और 10 और ऐड करेंगे 2012। तो पहला और तीसरा जो हुआ था बच्चों रियो डी जेनेरियो ब्राजील में, और जो 2002 वाला है वो साउथ अफ्रीका में हुआ था। तो अर्थ समिट क्या है, क्या मैंने आपको बताया? रियो डी जेनेरियो ब्राजील में 1992, देखिए यही वाला है ये, 1992 में पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया। पर्यावरण और विकास सम्मेलन आयोजित किया गया जिसे अर्थ समिट कहा गया। यानी हमारे पर्यावरण और उसका किस तरह से हम विकास कर सकते हैं, इस पे एक समिट आयोजित की गई, एक सम्मेलन आयोजन किया गया, इसी को ही अर्थ समिट कहा गया। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि क्या होता है कि किसी एक पर्टिकुलर किसी चीज को लेकर के सबमिट की जाती है, किसी एक विषय को लेकर के सबमिट की जाती है। तो यहाँ जो अर्थ समिट हुई थी इसका विषय क्या था? पर्यावरण, उसकी सुरक्षा और उसका, और उसका विकास। पर्यावरण, उसकी सुरक्षा और उसका विकास, यही इसका क्या था, पॉइंट था। तो पर्यावरण क्या है, आप जैसा कि हम लोग ने, हम लोग सभी लोग जानते हैं, पर्यावरण जो कि परि प्लस आवरण, यानी कि परि मतलब परिता, आवरण मतलब ढका हुआ, यानी हमारे हम जीवधारी और वनस्पतियों के चारों ओर जो आवरण है वही पर्यावरण है। तो पर्यावरण को लेकर सबमिट हुई क्यों, आप ये भी तो सोचिए। सबमिट इसलिए हुई कि बच्चों देखिए ध्यान दीजिएगा, एक और, और मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरह से जनसंख्या उत्तरोत्तर बढ़ रही है उस तरह से लोगों को रहने के लिए चाहिए आवास। भाई जाहिर सी बात है, लोगों को रहने के लिए चाहिए आवास। अब आवास के लिए क्या करेंगे भाई, जंगलों को काटना पड़ेगा, वहां घर बनाना पड़ेगा। जब जंगलों को काटेंगे तो पेड़ पौधे कटेंगे, जब पेड़ पौधे कटेंगे तो क्या होगा, डिफॉरेस्टेशन होगा। क्या होगा, डिफॉरेस्टेशन होगा, यानी निर्वनीकरण होगा। और जाहिर बात है जब पेड़ पौधे कटेंगे तो हमको ऑक्सीजन कैसे मिलेगी, तो भाई इसका मतलब क्या हुआ, सी ओ टू की, सी ओ टू की सांद्रता में वृद्धि होगी। और जब सी ओ टू की सांद्रता में वृद्धि होगी तो वैश्विक तापन को बढ़ावा मिलेगा। मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो मिलेगा, यानी कि वैश्विक तापन को बढ़ावा मिलेगा। तो किस तरह से हमें इको फ्रेंडली होना है। क्या होना है? इको फ्रेंडली होना है। इसीलिए तो ये भी देखा जा रहा है कि कार्बन उत्सर्जन किस हिसाब से, इसलिए कॉप 21 पेरिस, जो पेरिस सम्मेलन हुआ था और तमाम तरह के जो कॉप सम्मेलन भी जो है इसीलिए किए जाते हैं ताकि जो विभिन्न देश हैं, या हम कह सकते हैं पूरे वर्ल्ड में जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रियों के बीच में ये जो होते हैं कॉप सम्मेलन होते हैं, उसमें यही कहा जाता है कि किस तरह से जो है कार्बन के उत्सर्जनों में कमी लाई जाए। हाल ही में जो लास्ट आंकड़ा था उसमें ये देखा गया था कि सबसे ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन चाइना कर रहा है। तो कार्बन के उत्सर्जन में कहीं ना कहीं हद तक क्या लानी है बच्चों, कमी लानी है। ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि पर्यावरण और विकास सम्मेलन पे अर्थ समिट की गई थी, ये तो हम जान गए, और कुछ मैंने आपको एक्स्ट्रा भी बता दिया है जो कि समझ में आ गया होगा। अब इसीलिए इसी क्रम में ध्यान देंगे, ध्यान देंगे इसी क्रम में Agenda 21 लाया गया, क्योंकि पर्यावरण, पर्यावरण सुरक्षा और विकास अगर करना है तो Agenda 21 का फार्मूला अपनाया गया। यानी हम रियो डी जेनेरियो ब्राजील में यह कहा गया कि पर्यावरण उसकी सुरक्षा और विकास करना है तो हमको एक फार्मूला अपनाना पड़ेगा, उसे बोलते हैं Agenda 21। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन बच्चों आता है, Agenda 21 का संबंध किससे है? तो सतत विकास से है। देख लीजिए, मेरा आप मेरे बातों पे मत जाइए, आप जाइए और प्रश्न पत्र खोलिए, उस पर दिखा हुआ है Agenda 21 है डैश सतत विकास से इसका संबंध है। सतत मतलब कॉन्टिन्यूअस डेवलपमेंट से है, कंटिन्यू रूप से हम विकास करेंगे। तो सतत विकास का संबंध Agenda 21 से। परीक्षा का प्रश्न आउट आया हुआ प्रश्न है, स्टेट सीटेट से लेकर के पीसेस तक का प्रश्न पूछा गया है कि Agenda 21 का संबंध किससे है बच्चों? सतत विकास से है। लिख लीजिए इसको, चाहिए तो लिख लीजिए कि Agenda 21, हल्का सा वहीं पे रफली लिख लीजिए, Agenda 21 जो है सतत विकास से है। याद हो गया? याद हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब जरा ध्यान देंगे कि ये जो पृथ्वी, अब यहाँ पे आपको एक चित्र दिख रहा होगा, पृथ्वी शिखर सम्मेलन यहाँ लिखा है कि नहीं 1992 में, इससे पहले लिखा है स्टॉकहोम सम्मेलन 1972। तो इसकी 20वीं वर्षगांठ पर ध्यान दीजिएगा, 20वीं जो स्टॉकहोम सम्मेलन था बच्चों 1972 का, एक तो ये आप याद रखेंगे, स्टॉकहोम सम्मेलन कब का है? 1972 का, फैक्ट याद रखिए। और इसकी 20वीं वर्षगांठ मनाने के लिए सोचिए 20 साल बाद पृथ्वी सम्मेलन मनाया गया था। तो स्टॉकहोम सम्मेलन जो कि 1972 में हुआ था, उसकी 20वीं वर्षगांठ बनाने के लिए पृथ्वी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, अर्थ समिट आयोजित किया गया, जिसमें पर्यावरण सुरक्षा और उसके विकास पर जोर दिया गया, और उसके बाद ही Agenda 21 आया। तो जब ये पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ तो इसका रिजल्ट क्या निकला? Agenda 21, जो कि अभी मैंने आपको समझाया। और Agenda 21 का संबंध किससे है? जो कि मैंने अभी आपको बताया, सतत विकास। क्लियर हो रहा होगा। और इसके बाद इसकी समीक्षा के लिए जो है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव हुआ 1997 में।
तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक पांच वर्ष बाद पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव हुआ था 1997। कोई पूछ सक, आपसे प्रश्न पूछ सकता है क्यों हुआ था, समीक्षा करने के लिए होता है। क्या करने के लिए होता है? समीक्षा करने के लिए पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। अब चीजें क्लियर हो रही होंगी। एक चीज और बता देता हूं, हमें पता है कि विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। बोलिए हाँ, सभी पता है। काफी जो है प्रश्न बहुत बार आया हुआ है, मतलब इतना ज्यादा रिपीट हुआ कि अब जो है आने की चांसेस के कम है। बट क्वेश्चन अब अगर, अगर आयोग को पूछना होगा या किसी भी आयोग को पूछना होगा तो वो ऐसे पूछ सकता है कि 5 जून को पर्यावरण जो, जो दिवस मनाया जाता है पहली बार कब मनाया गया था? तो 1972 में जो स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था बच्चों, उसी में पहली बार जो है इस जो है आपका मनाया गया था विश्व पर्यावरण दिवस। तो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है, पर पहली बार जो मनाया गया था वो कब मनाया गया था? 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन में मनाया गया था। क्लियर हुआ? और इसी की 20वीं वर्षगांठ पे पृथ्वी शिखर सम्मेलन और उसके बाद Agenda 21 आया, जिसका संबंध किससे मैंने बताया, सतत विकास से, और फिर इसकी समीक्षा करने के लिए शिखर सम्मेलन प्लस फाइव नाइनटीन नाइनटी सेवन में हुआ। यहां तक पूरा क्लियर हो गया। उन्नीस सौ बानवे में 10 जोड़ो 2002, 2002 में 10 जोड़ो 2012, बारह, पहला तीसरा रियो डी जेनेरियो, बीच वाला अफ्रीका, याद हो गया होगा। अब हमारा जो नेक्स्ट है टॉपिक Agenda 21 के भाग हैं, कौन कौन से भाग हैं, क्या क्या भाग हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है ये क्वेश्चन, बन सकता है क्वेश्चन, और जरूर आपको देखना चाहिए। इतना मैं यहां रफ कर दे रहा हूं, लिख लिए होंगे। अब जरा ध्यान देंगे हम लोग। <clears throat> Agenda 21 के चार भाग हैं बच्चों। Agenda 21 के कितने भाग हैं? चार भाग हैं। याद करिए Agenda 21 के चार भाग। आइए समझ लेते हैं कौन कौन से भाग हैं। जैव विविधता का सर्वेक्षण करना और संकटग्रस्त जीवों का संरक्षण करना। देखिए क्या लाइन बोल रहा है, बहुत सुंदर लाइन है, आइए समझते हैं, इसकी समीक्षा की जाए। क्या है ये, इस लाइन का अर्थ क्या है? जैव विविधता। जैव विविधता मतलब जीवों की विविधता, मतलब उसमें वनस्पति, सूक्ष्म जीव, जंतु सब आ जाएंगे। यानी जो जीवों की विविधता है, यानी जैव विविधता जिसे बोलते हैं, उसका हम सर्वेक्षण करेंगे। नहीं जैसे सर्वे करते रहते हैं कि हाँ भाई क्या है चीज़ें, कौन सी, मतलब जैसे मान लीजिए अगर हम कह लें कि रैबिट अगर ले लें तो रैबिट एक प्रजाति है, तो उसको हम देख रहे हैं कि उसकी संख्या कितनी है। ऐसा तो नहीं कि अब ये विलुप्त के कगार पे है कि क्या चीज़ें हैं, मैं देख रहा हूँ, वॉच कर रहा हूँ। अच्छा, और साथ ही साथ जो संकटग्रस्त जीव है, संकटग्रस्त जीव का मतलब क्या हुआ? ऐसे जीव जो विलुप्त होने की कगार पे, अभी विलुप्त हुए नहीं, संकट उन पे मंडराया हुआ है। <coughs> ध्यान दीजिएगा, संकटग्रस्त जीव मतलब कि ऐसे जीव जो संकटापन्न मतलब कि विलुप्त होने की कगार पर अभी हुए नहीं है, है ना, तो उनका हम उनको कंजर्व करेंगे, उनको हम सर्वे मतलब कंजर्व करेंगे, उनको हम जो है वो सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे जिससे अब जो है वो विलुप्त के कगार पे ना हो, मतलब जो भी हमारे पास है उनको हम बचा करके रखें, जो है संरक्षित करके रखें। तो पहला तो यही हो गया होगा, मैं उम्मीद करूँगा अब तो समझ में आ गया होगा आपको कि किस तरह से हम जैव विविधता का सर्वेक्षण करेंगे और साथ ही साथ संकटग्रस्त जीवों का जो है संरक्षण करेंगे। अगला है, अगला है विकासशील देशों में गरीबी निवारण व जनसंख्या नियंत्रण, बहुत इंपॉर्टेंट है। विकासशील देशों में गरीबी निवारण और जनसंख्या नियंत्रण, क्या अर्थ है इसका? जितने भी डेवलप कंट्रियां हैं, सॉरी डेवलप जितनी भी विकासशील देश है, जैसे वो है चाइना है, भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश, ये सब क्या विकासशील है। भारत एक विकसित है कि विकासशील है? चलिए बताइए, भारत एक विकासशील देश है, विकसित देश नहीं है। विकसित अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोप वगैरह, फ्रांस है। भारत एक विकासशील देश है, मतलब विकासशील मतलब विकास की ओर अग्रसर है, विकसित नहीं हुआ, इसे डेवलप नहीं कहा जाएगा, ठीक है। तो भारत एक विकासशील देश है, तो विकासशील देशों में गरीबी, अब बताइए हमारे देश में गरीबी है कि नहीं है, है ना? और आपको यह भी पता है कि गरीब और अमीर, गरीब और गरीब हो रहा है, अमीर और अमीर, उनके बीच में खाई भी बहुत तेजी से बढ़ रही है। आपको पता होना चाहिए कि गरीबी निवारण किस तरह किया जाए और किस तरह से पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए। हमारे देश में जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, चाइना नंबर वन पे है जनसंख्या के मामले में, दूसरे नंबर पे भारत है। बट ऐसा एक सर्वे आया है, ऐसा एक सर्वे आया है बच्चों कि 2027 तक भारत चाइना की जनसंख्या को छोड़कर विश्व की सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैंने बता दी आपको, 2027 तक, 2027 तक भारत विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाला देश बन जाएगा, चाइना को भी पीछे छोड़ देगा। तो ये अच्छी बात नहीं है भाई। आप बताइए, अगर जनसंख्या अगर बढ़ेगी, उसको कंट्रोल नहीं किया गया तो प्राकृतिक जो आवास है उनका विनाश होगा कि नहीं होगा? और जब प्राकृतिक आवास का विनाश होगा तो हम किस तरह से पर्यावरण को सुरक्षित रख पाएँगे? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ जनसंख्या अगर बढ़ती है तो कंपटीशन भी बढ़ेगा, और कंपटीशन जब बढ़ेगा तो जान ही रहे हैं क्या होगा, डार्विन्स लॉ आपको पता ही है, ठीक है, वो होगा। सबको, सबको खाद्य, स्वच्छ जल और सामाजिक सुरक्षा। तो देखिए, सबको खाद्य मतलब खाना पानी, शुद्ध जल, सामाजिक जो सुरक्षा है वो दी जाए, चाहे Agenda 21 में एक कथन ये भी है। अब आप खुद सोचो, सबको खाद्य हम कैसे दे पाएंगे? जब हमारे पास अवेलेबिलिटी होगी तभी तो हम दे पाएंगे। उसके लिए जनसंख्या को कंट्रोल करना पड़ेगा। स्वच्छ जल भी दे पाएंगे, क्योंकि भाई जब नंबर ऑफ पीपल बढ़ेंगे तो प्रति व्यक्ति जो वो जो पर कैपिटा डिमांड है वाटर की, वो भी तो फिर उस हिसाब से लॉस होगी, तो ये भी है। और सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा भी देनी होगी। तो कहने का मतलब ये है, भुखमरी, गरीबी, अगर ये सब जब गरीबी आती है तो जब, जब जनसंख्या इसी तरह बढ़ेगी तो लोगों को रोजगार जब नहीं मिलेगा तो जब लोग फिर गलत कामों पे उतर आएँगे तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, कहने मतलब कंट्रोल होना चाहिए, है ना। <coughs> और जो लास्ट है वो है आपका पूंजी स्थानांतरण को उदार बनाने पर बल। किस तरह से हमको पूंजी स्थानांतरण को और अत्यधिक जो है वहाँ पे क्या करना है, उसमें और ज़्यादा इंप्लीमेंटेशन करने की आवश्यकता है, उसको और ज़्यादा उदार बनने की ज़रूरत है। तो ये चार बिंदु हैं Agenda 21 के, आपको याद होने चाहिए। तो ये याद मैं उम्मीद करूंगा मैंने समझाया अच्छा ही होगा, आपको याद भी हो गया होगा, पर ये भाग जरूर आप ध्यान दीजिएगा, वरना जो है मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो Agenda 21 जो आज मैंने ये वीडियो बनाई आपको कैसी लगी, आप अपना कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को बच्चों शेयर करते रहिए और पूरा देखा कीजिए। चीज़ें जो हम आप के लिए बनाते हैं अपने समझ से हर कोई अच्छा ही बनाता है। मैं ज़्यादा से अच्छा ही से अच्छा कंटेंट आपके लिए लाने का प्रयास करता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।